राष्ट्रीय जनता दल में छिड़े इस घमासान के बीच भारतीय जनता पार्टी हो या जनता दल यूनाइटेड, कोई भी बयान देने से पीछे नहीं हट रहा है। कल जदयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा ने भी कुछ ऐसा ही बयान दिया। उन्होंने कहा था कि आरजेडी के अंदर सीनियर नेताओं का सम्मान नहीं होता और लालू प्रसाद यादव को उनके बेटे यानी Tejpratap yadav और तेजस्वी यादव ने ही बंद कमरे में कैद करके रखा हुआ है। जिसके बाद आरजेडी के तरफ से भी प्रतिक्रियाएं आई और उन्होंने भी उन्होंने भी प्रदेश अध्यक्ष पर हमला बोला। अब बीजेपी के Ram Kripal Yadav का बयान सामने आया है। Ram Kripal Yadav कल दियारा क्षेत्र में बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का जायजा लेने के लिए निकले थे और उसी दौरान उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जगदा बाबू के साथ हम भी काम कर चुके हैं और आरजेडी के अंदर जो सीनियर नेताओं का सम्मान है, वरिष्ठ नेताओं का सम्मान है, वो नहीं मिलता है। लिहाजा आप देख सकते हैं इस वक्त राष्ट्रीय जनता दल के अंदर क्या चल रहा है। jagdanand singh के साथ मैं भी काम कर चुका हूं और अब कहीं ना कहीं जगदा बाबू एक ऐसे नेता हैं जो अपने बेटे के भी खिलाफ हो गए थे। अब Tejpratap yadav जो लालू प्रसाद यादव के बड़े लाल हैं, हसनपुर से विधायक हैं, वही jagdanand singh के खिलाफ खड़े हो गए हैं और मोर्चा खोल दिया है। Ram Kripal Yadav ने यह भी कहा कि jagdanand singh जैसे बड़े नेताओं का सम्मान पार्टी में नहीं हो रहा है, वे कब तक इस अपमान का घूंट पीते रहेंगे। रामकृपाल ने कहा कि उनके समय भी अमूमन यही स्थिति थी। जगदा बाबू के साथ वे आरजेडी में काम कर चुके हैं। जगदा बाबू ऐसे नेता हैं जो पार्टी के लिए अपने बेटे के खिलाफ भी हो गए थे, लेकिन अब उनके खिलाफ खुद लालू के बड़े बेटे Tejpratap yadav खड़े हैं। रामकृपाल ने कहा कि किसी भी स्वाभिमानी इंसान के लिए राजद में जगह नहीं है और यही कारण है जब से Tejpratap yadav ने jagdanand singh को हिटलर बताया था, छात्र इकाई की बैठक को याद कीजिए, तब से राजद के प्रदेश कार्यालय jagdanand singh आना वो आ ही नहीं रहे थे। जिसके बाद राष्ट्रीय जनता दल के तमाम नेताओं से जब हमने बातचीत की, उन्होंने कहा कि जगदा बाबू की तबीयत ठीक नहीं है, इसीलिए वो प्रदेश कार्यालय आ रहे हैं। अचानक से अचानक से वो tejashwi yadav के 10 सर्कुलर रोड Rabri आवास पहुंचे, वहां तेजस्वी यादव से मुलाकात हुई, उसके बाद सीधे jagdanand singh प्रदेश कार्यालय पहुंचते हैं। अब कहीं ना कहीं बीजेपी के तरफ से भी Tejpratap yadav हो या फिर जगदा बाबू हो, दोनों को खुले ऑफर मिल रहे हैं। Tejpratap yadav को भी बीजेपी के एक मंत्री ने ऑफर दे दिया और कहा कि आरजेडी में अगर आपको सम्मान नहीं मिलता है तो आप बीजेपी में आए, बीजेपी आपका तहे दिल से स्वागत करेगी। वहीं जगदा बाबू के भी सम्मान को लेकर भी बीजेपी और जदयू ने उनका स्वागत किया है। अब आने वाले समय में देखना होगा क्या तेजस्वी यादव जब दिल्ली गए हैं और डैमेज कंट्रोल में लगातार वो लगे हुए हैं तो राष्ट्रीय जनता दल के अंदर से क्या कुछ और आगे निकलकर सामने आता है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहें First Bihar Jharkhand के साथ। नमस्कार।